मोदी जी 400 पार सीट जीतेंगे। तो मेरी हमारी किसी से लड़ाई नहीं है। और मोदी जी दुल्हा हैं, नीतीश कुमार जी सहबाला हैं, चिराग पासवान सहबाला हैं, बाला भी लाजवाब है। उधर न दूल्हे का पता है न सहबाला का पता है।
नमस्कार, देख रहे हैं आप city post live और मैं हूं आपके साथ पूजा शर्मा। शुक्रवार को बीजेपी के कई बड़े दिग्गज नेताओं ने नामांकन दाखिल किया। इस कड़ी में काराकाट लोकसभा सीट से उपेंद्र कुशवाहा ने नामांकन दाखिल किया, पटना साहिब से रविशंकर प्रसाद ने किया और अगर बात करें बक्सर से तो बक्सर से एनडीए ने इस बार मिथिलेश तिवारी को चुनावी मैदान में उतारा है, जिन्होंने कल नामांकन दाखिल किया। नामांकन दाखिल करने के बाद बड़ा दावा करते हुए नजर आए मिथिलेश तिवारी और कहते हुए नजर आ रहे हैं कि इस बार जीत जो है वो एनडीए की ही होगी। तो साथ ही साथ जहां एक और जीत का दावा करते हुए नजर आ रहे थे तो वहीं दूसरी ओर इंडिया गठबंधन पर जोरदार निशाना साधते हुए नजर आए मिथिलेश तिवारी और कहते हुए नजर आ रहे हैं कि हमारा तो दुल्हा भी लाजवाब और सहवाला भी लाजवाब है। सभी लोगों को पता है कि दुल्हा कौन है और सहवाला कौन है, लेकिन इंडिया गठबंधन ने अभी तक ये जानकारी सार्वजनिक नहीं की है कि उनका दुल्हा कौन है और सहवाला कौन है। इसी के साथ साथ बक्सर से निर्दलीय प्रत्याशी anandmishra पर भी जोरदार निशाना साधते हुए नजर आए और कहते हुए नजर आए कि कोई कुछ नहीं कर पाएगा। इसी के साथ साथ anandmishra पर निशाना साधते हुए क्या कुछ कहते हुए नजर आ रहे हैं मिथिलेश तिवारी, पहले आप वो सुने।
बस बक्सर की जनता का प्यार और दुलार और आशीर्वाद जैसा आज मिला है और जैसा पिछले 30 मार्च से मुझे मिल रहा है, आज सचमुच मैं भाव विह्वल हूँ। और इसलिए भाव विह्वल हूँ कि आज इतनी बड़ी संख्या में बक्सर के किसान, बक्सर के युवा, बक्सर की महिलाएं और बक्सर की आम जनता जो आज सड़कों पर थी, ये सचमुच नरेंद्र मोदी जी के लिए प्रेम था जो मुझे मिल रहा था। और ऐसा लग रहा है सचमुच बक्सर का अंतर 4 लाख पार होगा और मोदी जी 400 पार सीट जीतेंगे। बड़ी अंतर से यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी।
लड़ाई किससे है आपकी इस बार यहाँ पे?
यहाँ तो लड़ाई है ही नहीं, 70 और 30 की लड़ाई है। 70 मोदी जी के साथ है और 30 में 20 उम्मीदवार होंगे मेरे ख्याल से। तो मेरी हमारी किसी से लड़ाई नहीं है। और लड़ाई क्या, प्रधानमंत्री का चुनाव है। पीएम के उम्मीदवार तो एक ही मोदी जी हैं, पूरे मैदान में एक ही मोदी जी दिख रहे हैं और बाकी किसी की कोई उम्मीदवार है नहीं। मोदी जी दुल्हा हैं, नीतीश कुमार जी सहबाला हैं, चिराग पासवान सहबाला हैं, जीतन राम मांझी जी सहबाला हैं और आपको उपेंद्र कुशवाहा जी सहबाला हैं, ओम प्रकाश राजभर जी सहबाला है। तो मैं तो ये कह सकता हूँ इधर का दुल्हा भी लाजवाब है, सहबाला भी लाजवाब है। उधर न दूल्हे का पता है न सहबाला का पता है।
कितनी से जीत होगी आपकी इस बार?
देखिए, आज जो मुझे उत्साह दिखा है, बक्सर के सारे रिकॉर्ड इस बार ध्वस्त हों और बक्सर के लोगों ने जबरदस्त मोदी जी को समर्थन करने का मन बना दिया है और हर वर्ग में
ये जनता के पास एक सवाल यह है कि वो उनका कहना है कि एक निर्दलीय प्रत्याशी anandmishra को लेकर लोग काफी ज्यादा मतलब सवाल कर रहे हैं।
लोगों को ये समझ में आ गया है कि महागठबंधन के बाद वोट नहीं है, तो महागठबंधन कई प्रायोजित उम्मीदवारों का नामांकन करा के और बीजेपी के वोट में सेंध लगाना चाहता है। लेकिन सभी राम भक्त इस बार अलर्ट हैं और उनको मालूम है इन लोगों की दाल गलने वाली नहीं।
महागठबंधन बोल रहा है कि anandmishra आपके दलाल हैं बीजेपी के।
अब देखिए, ये शब्द तो मैं किसी के लिए बोलता भी नहीं हूँ और मेरा मानना यह है कि आज देश में दो धारा की लड़ाई है, एक जो भारत का विकास चाहते हैं और एक जो भारत का विनाश चाहते हैं, एक जो लाठी में तेल पिलाने वाले हैं और एक जो गरीबों को पानी पिलाने वाले हैं।
नहीं, एजेंट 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 सवाल पूछना ठीक सीखो।
तो इसलिए लड़ाई साफ है। नरेंद्र मोदी जी के साथ देश की जनता, देश के व्यवसायी, देश के युवा, देश के किसान, देश की महिलाओं का आशीर्वाद है। और जितने भी गुंडे तत्व हैं, जितने भी अपराधी तत्व हैं, जितने भी भ्रष्टाचारी तत्व हैं, वो सब महागठबंधन के साथ और इसलिए जनता उनके साथ रही।
महागठबंधन नेता ने कहा कि जमानत जब्त हो जाएगी इस बार सबकी।
अब जो 100 वोट से विधानसभा जीता हो वो जमानत जब्त करा देगा दूसरे का है? आप देखिएगा ना, आप 4 तारीख को हम उनसे बात करेंगे, हमको आलतू फालतू बोलने की आदत नहीं है। और जितना वोट उस 100 वोट से जीते हो, जितना वोट उनको जीतने पर आया था ना, उतना वोट से मैंने हराया था वहां पर पहले लोगों को।
बक्सर के लोगों के लिए मुद्दाएं क्या होंगी मिथिलेश जी?
बक्सर के लोग चाहते हैं बक्सर अमन शांति का एक स्थान है। बक्सर तपस्वियों की सिद्धाश्रम है। बक्सर यहाँ सिद्धि सबसे पहले प्राप्त होती है अगर मन से तपस्या किया जाए तो। विश्वामित्र जी की ये तपोस्थली है, राम जी की ये शिक्षा स्थली कर्मभूमि है, ये 52 भगवान की पुण्य भूमि है। और आप जब जब देखते हैं, जब जब असुरी शक्ति यहाँ पर सामने आती है तो उसका संहार भी यही होता है। तो इस नाते आप निश्चिंत रहिए, पूरी राम की सेना इस सड़क पर है। प्रभु श्री राम अयोध्या से सीधे बक्सर की ओर देख रहे हैं और वो देख रहे हैं कि अयोध्या विकसित हो गया, अब बक्सर की बारी है। इसीलिए मोदी जी का उम्मीदवार मिथिलेश तिवारी।
मैजिक क्या करेगा, कौन सा मुद्दा होगा प्रधानमंत्री जी का जो भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी को सफल बनाने में काम करेगा?
देखिए, प्रधानमंत्री जी को मुद्दा बनाने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि प्रधानमंत्री जी ने इस देश का 10 साल में जो विकास किया है वो 70 साल में नहीं हुआ है। और देश के लोगों को उन पर विश्वास है, अटूट विश्वास है। और आप देखेंगे कि नरेंद्र मोदी जी का जब 4 तारीख को गिनती होगी, हर जगह देश में मोदी ही मोदी नजर आएंगे, बाकी कोई नजर नहीं।
थोड़ा सा एक बात बताइए, रेलवे मालदाम रोड बना। एक मिनट रुकिए, आपको पूछने किसने हक दिया?
सब
रुकिए पहले, गजब बात करते हैं आप।
हमारे आज के नॉमिनेशन में प्रस्तावक थे हमारे bihar के बहुत ही लोकप्रिय नेता, चौगाई के निवासी, आरा से माननीय विधायक आदरणीय अमरेंद्र प्रताप सिंह जी, जो कृषि मंत्री के रूप में इन्होंने bihar का नेतृत्व किया है। और शीला कहाँ गई, सीमा कुशवाहा जी, मीना कुशवाहा जी, इधर आइए थोड़ा सा।
इधर आइए मीना कुशवाहा जी, ये मीना कुशवाहा जी यहाँ चेयरमैन रही हैं और श्यामलाल कुशवाहा जी जो दो दो बार यहाँ से चुनाव लड़े और बहुत अंतर, बहुत सारा वोट लेके आते थे, उन्होंने मुझे आशीर्वाद भी दिया है। आज उनकी बिटिया आज भारतीय जनता पार्टी मोदी जी के समर्थन में मैदान में खड़ी है। एक तरफ आप देख रहे हैं प्रभु श्री राम के वंशज, सीधे रघुकुल के वंशज आदरणीय अमरेंद्र प्रताप सिंह जी हैं, तो एक तरफ कुशवंशी जो हैं वो अपने कुशवाहा जी हैं यहाँ सीमा, तो अब मीना कुशवाहा जी। तो मुझे लगता है कि लव और कुश और प्रभु श्री राम के वंशज आज पूरी तरह, और देखिए पीछे निषाद राज है और हरि सहनी जी, और इधर हमारे वैश्य शिरोमणि और bihar के उप मुख्यमंत्री रहे श्री तारकिशोर प्रसाद जी आशीर्वाद देने आए हैं। तो आप देख सकते हैं नरेंद्र मोदी जी के माला में इतने मोती हैं।
इंडिया गठबंधन पर जोरदार निशाना साधते हुए नजर आए एनडीए प्रत्याशी मिथिलेश तिवारी, तो साथ ही साथ anandmishra को लेकर भी बड़ा दावा कर दिया। उन्होंने कह दिया कि anandmishra buxar में कुछ नहीं कर पाएंगे, क्योंकि जो राम भक्त है वो अब पूरी तरीके से जा चुके हैं और जो वोट है वो सिर्फ और सिर्फ एनडीए को ही पड़ेगी। यह एक एकतरफा चुनाव हो रहा है। इसी के साथ साथ तमाम मुद्दों को लेकर क्या कुछ कहते हुए नजर आ रहे थे मिथिलेश तिवारी, सुना आपने। तो फिलहाल इस खबर में बस इतना ही। तमाम जानकारी के लिए बने रहें citypostlive के साथ। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।